हाय बच्चे लोग, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे और अच्छी तरीके से खेल कूद रहे होंगे। तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल जायसवाल और आपका स्वागत है हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Juniors. तो दोस्तों एक सरप्राइज आपको बहुत दिनों से मैं आपको देने की कोशिश कर रहा था, जो कि है एक न्यू टीचर। तो वो JR Juniors पे हमारे साथ जुड़ गई हैं। दोस्तों मैं तो आपको पढ़ाता रहूंगा ही, बहुत सारे सब्जेक्ट्स मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, लेकिन जो बाकी छोटे बच्चे हैं उनके लिए हमने एक नई मैडम को हायर किया हुआ है और वो मैडम का नाम है प्रिया मिश्रा मैडम। तो अभी आपको प्रिया मिश्रा मैडम पढ़ाएंगे बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स, बीच-बीच में मेरे वीडियोस भी आएंगे, बीच-बीच में उनके वीडियोस भी आएंगे और बहुत अच्छी तरीके से हम सभी स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को पढ़ाएंगे। तो बस हमारे साथ बने रहना। तो अभी मैं जा रहा हूं, अभी प्रिया मैडम लेक्चर को शुरुआत करेगी, वीडियो की शुरुआत करेगी, पढ़ाने को शुरुआत करेगी। तो आप लोग बस सपोर्ट करना और अच्छे अच्छे लाइक और अच्छे अच्छे कॉमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है?
Hello everyone, welcome to JR Juniors. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। So my name is Priya Mishra और आज हम पढ़ने वाले हैं मैथ्स का फोर्थ स्टैंडर्ड का fourteenth chapter and chapter name is division part two. Division हमने पार्ट वन भी पढ़ा हुआ है, उसमें वन नंबर्स के डिवीजन हमने देखे हैं जो कि वन स्टेप पे खत्म हो जाता है। ओके, सो इस वाले इस वाले division part 2 में क्या सीखने वाले हैं हम? टू स्टेप्स के, जैसे कि हमने सीखा था पहले पार्ट वन में हमने देखा था कि वन स्टेप पे, एक ही स्टेप में हमारा आंसर आ जाता था हमें। ओके, सो इस वाले में क्या करने वाले हैं हम, टू स्टेप लगेगा हमारा आंसर आने तक। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम। इसमें क्या दिया हुआ है हमें, फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है cost of three compass box. हमें थ्री कंपास बॉक्स का कॉस्ट दिया हुआ है नाइन्टी रुपीज़ एंड हमें वन कंपास बॉक्स का क्या करने के लिए बोला है, फाइंड करने के लिए बोला है कॉस्ट। ओके, सो क्या करेंगे इसमें हम थ्री से डिवाइड करेंगे नाइन्टी को। ओके, क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे हम नाइन्टी को एंड हमें क्या मिल जाएगा, वन कंपास बॉक्स का कॉस्ट मिल जाएगा। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। क्या लिखा हमने यहाँ पे, आप लोगों को बुक में, आप लोग अपना टेक्स्ट बुक ओपन रखेंगे तो आप लोगों को वहाँ पे क्वेश्चन भी अच्छी तरह से दिखेगा एंड ये सॉल्व करने के लिए हमें बना बना के दिया हुआ है एंड आपको बस सॉल्व करना है। ओके, सो क्या करना है, सबसे पहले इस साइड का जो नंबर है उससे, जैसे कि ये थ्री है यहाँ पे, तो क्या करना है हमें थ्री से नाइन्टी को डिवाइड करना है। तो हमें क्या करना है, थ्री का टेबल पढ़ना है। थ्री के टेबल में वन वन, हम वन वन नंबर से क्या करेंगे, डिवाइड देंगे। ओके, सो फर्स्ट हम लोग फर्स्ट वन, जो फर्स्ट नाइन जो दिया हुआ है इससे डिवाइड देंगे। तो क्या करना है, थ्री का टेबल पढ़ना है और उसमें थ्री के टेबल में नाइन आता है क्या, अगर आता है तो क्या करना है, उसे लिखना है। कितने बार में थ्री के टेबल में नाइन आता है और वो कितने टाइम्स में आता है, थ्री टाइम्स में आता है। क्या आता है, थ्री थ्री ज़ा क्या आता है, नाइन आता है। ओके, सो क्या करेंगे हम यहाँ पे नाइन लिखेंगे। ओके, एंड then ये नाइन लिखा। अब क्या करना है हमें, माइनस करना है, यहाँ पे माइनस करना है, ऐड मत करना बिल्कुल भी। क्या करना है हमें, माइनस करना है। मल्टीप्लिकेशन में हम ऐड करते हैं एंड डिवीजन में क्या करते हैं, माइनस करते हैं। ओके, सो नाइन में से नाइन को माइनस किया तो हमें क्या मिल जाएगा, ज़ीरो। सो हमें यहाँ पे रिमाइंडर क्या मिल गया, ज़ीरो मिल गया। ओके, देन हमारे पास सेकंड नंबर क्या है, सेकंड नंबर है हमारे पास ज़ीरो। अगर हम ज़ीरो को ज़ीरो से डिवाइड देंगे, अभी बताओ आप, ज़ीरो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ ऑलरेडी एक ज़ीरो है, तो क्या थ्री के टेबल में ज़ीरो आता है? नहीं आता है। तो क्या करेंगे हम, उसको ज़ीरो से डिवाइड देंगे और ज़ीरो से डिवाइड दिया तो ऊपर भी ज़ीरो आ गया एंड यहाँ भी ज़ीरो आ गया। देन क्या करना है हमें, माइनस करना है। तो क्या करेंगे, ज़ीरो में से ज़ीरो को माइनस करेंगे, देन क्या मिलेगा हमें, ज़ीरो मिल गया। तो ये रहा हमारा रिमाइंडर। ओके, एंड हमें वन किसका, कंपास बॉक्स का क्या मिल गया, कॉस्ट मिल गया। तो क्या लिखेंगे हम, वन कंपास बॉक्स का क्या मिल जाएगा, कॉस्ट मिल जाएगा। ओके, क्या मिल गया, थर्टी रुपीज। देन क्या करना है हमें, सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं हम। तो सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या बताया, क्या बताया गया है, फोर किलोग्राम, फोर किलोग्राम किसका, वीट का कॉस्ट कितना है, फोर किलोग्राम वीट का कॉस्ट कितना दिया हुआ है हमें, नाइन्टी टू रुपीज़ दिया हुआ है। एंड हमें एक किलोग्राम, वन किलोग्राम वीट का क्या पूछा है, कॉस्ट पूछा है। अभी हमें फोर की, फोर का कितना दिया हुआ है, नाइन्टी दिया हुआ है। तो क्या करेंगे हम, फोर से डिवाइड देंगे नाइन्टी को। ओके, क्या करेंगे, फोर से डिवाइड देंगे नाइन्टी को। तो यहाँ क्या आ गया हमारा फोर एंड यहाँ आ गया हमारा नाइन्टी, जिसको हमें क्या करना है, डिवाइड देना है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम डिवाइड देना। अब बताओ फोर के टेबल में क्या नाइन आता है? नहीं आता है। उससे छोटा नंबर, उससे जस्ट छोटा नंबर, ये नहीं कि हाँ चलो नाइन नहीं आता तो उससे छोटा नंबर बोला है तो मीन्स कि हम फोर ले लेते हैं, बिल्कुल भी नहीं। उससे जस्ट छोटा नंबर जो होगा हमें वही लेना है। ओके, तो फोर के टेबल में टू टाइम में क्या आता है, एट आता है। वो नाइन से जस्ट छोटा है, नाइन से एक ही नंबर छोटा है ना, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे एट ले लेंगे। ओके, सो क्या करते हैं, नाइन, फोर, फोर के टेबल में टू टाइम्स में क्या आता है, एट आता है, तो ऊपर क्या लिखेंगे टू एंड नीचे यहाँ क्या लिखेंगे एट। ओके, एंड क्या करेंगे हम, माइनस करेंगे। नाइन में से एट को माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, वन, तो यहाँ आ गया वन। देन क्या करते हैं हम, सेकंड नंबर पे जाते हैं। सेकंड नंबर हमारा क्या है, टू है। ओके, तो टू कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा टू, ये रहा हमारा टू। अब हमें सोचना है कि फोर के टेबल में ट्वेल्व आता है क्या, आता है। ओके, आप लोग टेबल लर्न करके रखोगे तो बहुत अच्छी तरह से आप लोग ये डिवीजन सॉल्व कर पाओगे। ओके, तो कितने टाइम्स में आता है? थ्री टाइम्स में आता है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेल्व और इसका क्या हो जाएगा, माइनस करेंगे तो टू में से टू गया तो ज़ीरो एंड वन में से वन गया तो ज़ीरो। तो हमें रिमाइंडर ज़ीरो मिल गया और हमें एक वीट का, एक किलोग्राम वीट का क्या मिल गया, कॉस्ट मिल गया, जो कि है ट्वेंटी थ्री रुपीज़। ओके, तो हम नीचे में क्या लिखेंगे, वन किलोग्राम वीट का कॉस्ट क्या है, क्या है ट्वेंटी थ्री रुपीज़। ओके, ये लिखना बिल्कुल भी भूलना नहीं है, अगर आप ये नहीं लिखोगे तो आप लोगों का हाफ मार्क्स कट हो जाएगा। ओके, तो अब मिलते हैं हम थर्ड क्वेश्चन के लिए। ओके, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके, सो क्या है हमारा, हम थर्ड क्वेश्चन, मैंने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन आप लोगों को पहले आ, सिखा चुकी हूँ and then third question and second question जो है वो सेम सेम है, तो इसकी वजह से क्या करते हैं कि हम उसको स्किप करते हैं and fifth and sixth question मैं आप लोगों को सिखा देती हूँ। ओके, उसमें आप लोगों को बहुत इजीली दिया हुआ है, नंबर्स दिए हुए हैं, आपको इजीली डिवाइड करना। ओके, एंड इसमें भी वही है, बट फिर भी मैं आप लोगों को सिखाती हूँ। ओके, सो क्या है कि फिफ्थ क्वेश्चन फिफ्थ क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है कि forty childrens stand five equal row, five equal row में क्या है, फोर्टी चिल्ड्रंस खड़े हैं, तो how many childrens will be there in each row, एक रो में कितने चिल्ड्रंस रहेंगे ऐसा हमें पूछा गया है। तो क्या करेंगे हम, डिवाइड करेंगे किससे, फाइव से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे किसको हम, फोर्टी को। ओके, सो क्या करेंगे, फटाफट डिवाइड करते हैं। क्या फाइव के टेबल में फोर्टी आता है? आता है। कितने टाइम्स में आता है? एट बार में आता है। क्या आता है, फोर्टी, और वो इजीली डिवाइड गया, फोर्टी आता है तो क्या कर देंगे हम, डायरेक्ट डिवाइड जाता है उसका, आगे सेकंड स्टेप में करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं क्योंकि इजीली डिवाइड गया उसका। ओके, सो फोर्टी में से फोर्टी गया तो ऑफकोर्स ज़ीरो, सो ज़ीरो आ गया। तो मीन्स कि ईच रो में कितने हैं, three will be each row. Okay, so eight eight कितने हैं ईच रो में है। ओके, सो आप लोग यहाँ पे सेंटेंस लिख लेना। और अब मैं करती हूँ सिक्स्थ वाला क्वेश्चन सॉल्व। ओके, सो क्या है सिक्स्थ वाले क्वेश्चन में हमें क्या बताया गया है कि 87 बिट्स 87 बिट्स का है। ओके, बिट्स है हमारे पास। How many necklace of nine beads made made how many beads will be left over. Nine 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 beads के बनाए गए हैं इतने नेकलेस, तो कितने ओवर, कितने बच गए हैं बिट्स, बिट्स कितने बच गए हैं, लेफ्ट ओवर कितने हैं, वो हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो क्या करेंगे हम, नाइन से डिवाइड देंगे एटी सेवन को। ओके, आप लोगों को सामने सामने दिया हुआ है, फटाफट डिवाइड कर लेंगे। सो नाइन के टेबल में क्या एटी सेवन आता है? नहीं आता है। तो क्या करेंगे, एटी सेवन नहीं आता तो उससे छोटा नंबर देंगे और उससे जस्ट छोटा नंबर होना चाहिए। ओके, सो क्या करेंगे, नाइन का टेबल पढ़ेंगे, नाइन के टेबल में एटी सेवन आता है, नहीं आता, उससे छोटा नंबर कौन सा आता है, एटी वन आता है। वो कितने टाइम्स में आता है, नाइन टाइम्स में आता है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, नाइन नाइन ज़ा, नाइन ज़ा आता है क्या, एटी वन। क्या करेंगे अभी हम, माइनस करेंगे, सेवन में से सिक्स वन को माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा, सिक्स बच जाएगा, एंड एट में से एट जाएगा तो ज़ीरो। सो मिल गया हमें आंसर। क्या मिल गया हमें, कितने बिट्स लेफ्ट ओवर रह गए, सिक्स बिट्स लेफ्ट ओवर रह गए। ओके, सो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, यहाँ पे आप लोग इस बॉक्स को फिल कर लेना। ओके, विदाउट लिखे हुए आप लोग, अगर ये आप नहीं लिखोगे तो क्या करेंगे, आधा हाफ मार्क्स आप लोगों का कट हो जाएगा। ओके, सो बिल्कुल भी इसको फिल करना भूलना नहीं है। सो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करो एंड सब्सक्राइब करो।